नमस्कार बच्चों, मैं हूँ आपकी दोस्त फूलकुमारी आज हम सब मिलकर सत्य या सच का पालन करने का महत्व बताने वाला कबीर दाज जी का एक दोहा सीखेंगे नमस्कार दीदी, हमारी मम्मी भी हमें हमेशा सच बोलने को कहती है मैं उनको ये दोहा सिनाऊंगा, तो वे बहुत खुश हो जाएंगी, सिखाईए सिखाईए ते सुनो, साच बराबर तक नहीं, जोट बराबर पाप जाके हिरदे साच है, ताके हिरदे आप इस दोहे का सीधा सरल मतलब यह है, कि सच के बराबर कोई तक नहीं, या तपस्या नहीं होती और जोट के बराबर कोई पाप नहीं होता और जिस मनुष्य के हृदय में सत्य है, उसे के हृदय में स्वयम भगवान निवास करते है अच्छा, मतलब अगर मैं हमेशा सच बोलूंगा तो मेरे अंदर भी भगवान घर बना लेंगे हाँ, पर सच से यहां कभीरदार जी सिर्फ सच बोलना ही नहीं बलकि सच का जीवन के हर पहलू में पालन करने की बात भी कर रहे है वैसे तो हर मनुष्य का सच उसके अपने अनुभव के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है तो वे सब भी अपनी जगे अलग-अलग बात को सच बताएंगे पर सच या सत्य वै होता है जो भूत, वर्तमान, भविश्य, किसी भी पल या किसी भी परिस्थिती में वैसा ही रहता है बदलता नहीं है और हमारा अंतरमन हर परिस्थिती में हमें सच की राह दिखाता है जिसे हम टाल कर अपने दिमाग की सुन अपने अनुकूर परिस्थिती बनाने वाली बात को ही सच सिद्ध करने में लग जाते हैं, है न? हाँ, पर ये सच नहीं हुआ न दीदी, ये तो जूट ही हुआ न? बिल्कुल जूट हुआ, यानि जूट का अर्थ भी इस दोहे में सिर्व जूट बोलने से ही नहीं होता, बलकि सत्य चुपाने या उसे अपने तरीके से मोड कर प्रस्तुत करने से भी है अच्छा, पर अपने तरफ परिस्ति बलाने का फ्रयास तो हम सब सत्य को मोड कर हर समय ही करते रहते हैं तभी दोहे में सच के पालन को तपस्या बताया गया है, क्योंकि ये तो बड़ा कठिन काम है और जूट, ये सत्य को परिवर्दत करके प्रस्तुत करने को पाप बताया गया है, जो भी हम सब खूप करते हैं हम, ये सत्य की तपस्या तो बड़ी कठिन है, हम तो जूट वाला पाप ही करते रहते हैं रीदी तो क्या आप हमारे अंदर कभी वगवान निवास नहीं करेंगे? अरे, अरे, ये दोहा मैंने आपको निराश करने के लिए थोड़े ही न सिखाया है ये का आपने सुना ही होगा, कीश्वर तो हम सब के अंदर होते हैं अरे, हाँ, तो फिर इस सत्य की तपस्या का क्या प्रयोजन? अरे, पूरी बात तो सुनो, क्या आपको मेरा सिखाया हुआ पूर्ण मदह वाला शांति मंत्र याद है? हाँ, देदी, याद है इसमें आपने बताया था, कि माता की तरह, भगवान ने भी हमें अपनी तरह, पूर्ण ही पैदा किया है अपना अंच नहीं हाँ, माता शिशु को छोटे से बच्चे की रूप में ही जन्म देती है जो बड़ा हो, माता पिता की ही तरह, पूर्ण मनुष्य बन जाता है उसी प्रकार, भगवान ने भी अपना बीच हम सब के अंदर रखा है सत्य की तपस्या कर और जूट के पाप से बचकर हम भी उस बीच को उगा कर स्वयम पूर्ण ब्रम्ह या भगवान बन सकते हैं यही सही और पूर्ण रूप में भगवान का हमारे भीतर निवास करने का मतलब है जो कभीरदास जी हमें सिखाना चाते हैं समझे? समझ गया दिदी भगवान कोई पैकुंट के लाश या स्वर्ख से उठकर हमारे अंदर रहने नहीं आ जाएंगे वे तो पहले से ही हैं यहाँ पर हमें उनकी दिव्यता को महसूस करने और स्वयम दिव्य बनने के लिए हमेशा सत्य की रहा पर चलना होगा और अपने फायदों के लिए जूट बोलने या जूट के आचरण को भी द्यादना होगा अगर हम यह तपस्या कर पाए तो हम भी स्वयम भगवान की दिव्यता मैसूस कर पाएंगे यानि हमारे अंदर भी भगवान निवास करेंगे बिल्कुल ठी अब मेरे पीछे पीछे दोहरा कर यह दोहा याद करो सांच बराबर तप नहीं जूट बराबर पाप जूट बराबर पाप जाके हिरदय सांच है जाके हिरदय सांच है ताके हिरदय आप बढ़िया क्या आप पूरा एक साथ बोल सकते हो हादी दी सांच बराबर तप नहीं जूट बराबर पाप जाके हिरदय सांच है ताके हिरदय आप बहुत बढ़िया अब अपने जीवन में सत्य की रहा पर चलने का प्रण लो आज के लिए बस इतना ही अपनी दीदी फूल कुमारी को दीजिये विदा जै माभार्ती जै माभार्ती